नमस्कार, Hare Krishna समाचार में आपका स्वागत है। आज का समाचार इस प्रकार से है।
कैथोलिक स्वयंसेविकाओं द्वारा गायों की महिमा के विषय में शिक्षा ग्रहण। शांतिकरी कैथोलिक छात्रावास से छह नन्स नारायणी स्मृति आश्रम पहुंचे। ISKCON युवा आश्रम इंडोनेशिया में है। वे भक्ति Yoga और Hare Krishna आंदोलन के विषय में शिक्षा प्राप्त करने के उद्देश्य से वहां आए थे। रात्रि के समय ये भागवत गीता का अध्ययन और भक्ति Yoga के विषय में चर्चा करते थे। वे आश्रम के सभी दैनिक कार्यक्रमों में भी भाग ले रहे थे। जब से उन्होंने आश्रम में रहने का विचार किया, तब से वे निरंतर भक्ति Yoga और Hare Krishna आंदोलन के विषय में जानने के लिए उत्सुक हैं। आश्रम के अध्यक्ष सुभानंद प्रभु और सूर्यलोचन प्रभु ने उन्हें इन विषयों का अच्छे से स्पष्टीकरण दिया। गौ माता की महिमा के विषय में जानने के लिए वे बहुत ही उत्सुक थे। एक नन ने प्रातःकाल के भागवत कथा में प्रश्न भी किया, जिस पर सुभानंद प्रभु और सूर्यलोचन प्रभु ने वेद पर आधारित स्पष्टीकरण दिया और उन्होंने इन स्पष्टीकरण को प्रसन्नतापूर्वक स्वीकार किया।
धन्यवाद। अगर आप ऐसे और समाचार देखना चाहते हैं तो आप हमारे ISKCON डिजाइट्री के यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें।